मेश आज का दिन आपके लिए बहुत से विकल्प लाएगा। यदि जीवन में ऐसी स्थिती आपको निरणय लेने की आवश्यक्ता है, तो निरणय वहले जो आपके दिल से होन की दिमाग से, सामाजी कृतियों को थ्यान में रखकर नहीं। यदि नौकरी से संबंधित कोई बदलाव चाते हैं तो आज इस दिशा में कदम अवश्य उठाए, प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में अपनी योग्यता पर धरोसा रखे, यदि कोई नया काम करना चाते हैं तो आज उसके लिए अच्छा गिन है, लग विवहा में भी बहुत स सारे लोगों से सलहा लेने की बजाए, अपनी अंतरात्मा की आवाज सुने की क्या यह निरणय आपके लिए उच्छित है या नहीं में त्रोब से निजात के लिए अपने प्रयास करते रहें, जल्दी सफलता मिलेगी, अपनी दिन चर्यां पर पूरा ध्यान दें व्रिशाच का तिनार्थिक रूप से कुछ हानी होने की संभावना है, इस ओर से सचेत रहें, कहीं कोई गलत निवेश ना करें, किसी की बातों में ना आए धन से अधिकस्वास्थे की हानी परिशान कर सकती है, चिन्ताओं से बचें, चिन्ता किसी भी चीज का हल नहीं है, अपने व्यवहार में नर्मी बरते सबसे नम्रता भरा व्यवहार रखें, अपने विचार, अपनी बाते और अपनी समृधी में भी अपने प्रियजनों को भागीदार बनाए, उनसे शेयर करें, बांटने से ही खुशिया बढ़ती है, प्रोफेशन कार्यक शेत्र में आज बास से किसी बात पर अनबन हो सकती है, यदि कोई बात बुरी लगे या गलत लगे तो उसे खने से चिज़क ना करें, लब प्रियजनों से अपनी बात शेयर करने में चिज़क ना करें, उनसे आज पूरा स्योग मिलेगा, अपने विचारों में अर्यल ना होंगेल्थ आस्थिय का थ्यान रखे, कोई नया व्याया मारंब करने से फले किसी एक सपर्ट की सलाह अवाश्य ले, मिथुन आज का दिन करने योग्ये बहुत कुछ है, जिस कारण आपको कुछ तनाव मसूस हो सकता है, और काम में मन नहीं लगेगा, अपनी प्रात्मिकताओं को अच्छे प्रकार से समझ जानकर काम करेंगे तो बेतर रहेगा, आज फोकस रुना आवश्यक है नहीं, तो मन इधर उधर भटकता रहेगा, और दिन के अंत में असंतोश की भावना उत्पन हो सकती है, जो की तनाव और बढ़ा सकती है, प्रोफेशन कार्यभार अथिक रहेगा, बास को इंप्रेस करने लिए कोई नया कार्य लेने से प्ल स्वास्थे का थ्यान रखे, व्यर्थ की चिन्ताओं और तनाव के कारण से हथ पर बुरा असर पड़ सकता है, मेडिटेशन से लाध होगा करका आज का दिन मन में दुविधाय बनी रहे सकती है, किसी निरने को लेकर परिशान ना हो, उसके बारे में पूरी जानकारी मिलने तक का इंतजार करें अपने मन की आवाज आवाशे सुने, आज अपने मूर स्विंग पर नियंतरन रखें, आज भावनाओं की अथिकता रहेगी जिस कारण आज लिया हुआ निरने गलत भी हो सकता है, अपने गुस्से को शान्त रखने का प्रयास करें, अपने आत्म विश्वास में आज कमी ना होने दे, प्रोफेशन कार्यक शेत्र में आज फोकस की कमी रहेगी, यदि नौकरी से जुड़े किसी मामले में द धुर्ता बनी रहेगी एल्प स्वास्थे का ठ्यान रखे, यह में त्यायाम से आपकी सेहत में बहुत सुधार होगा, अल्टरनेटिल हीलिंग जैसे रिकी, प्रार्निक हीलिंग इतियादी से आपको लाध होगा, सिंध कुछ समय से कामरूख हुआ है, कि तु जलदाजी ना करे नहीं, तो आपके लिए नुक सांधे हो सकता है, आपका फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है, अपनी अत्याथी कूर्जा को आज उच्छित गिशा में लगाए, परिवार में प्रापर्टी का कोई मामला सकता है, सोच समझ कर बोले, आपको आपका हक अवाश्य मिलेगा, सहयम रखे, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आज किसी काम में जल्दबाजी ना करे नहीं, तो आपको भारी नुत्सान हो सकता है, लब, यदि किसी के लिए मन में भावनाए हैं, तो आज उन्हें व्यक् मिलेगा, कन्या आज का दिन उर्जा पूर्ण रहेगा, आज लोगों से मिलना जूलना लगा रहेगा, जिस कारण कार्यक्षेत्र में और निजी जीवन में आगे के द्वार खुलेंगे, इन सब में अपनी जरूर्तों की और ध्यान देना ना भूले, आप भी उतने ही आवाज आवाशे सुने, यदि कोई बात आपको उचितना लगे तो उसे मानने की आवश्यक्ता नहीं नहीं, अपनी विचार धारों को अत्यतिक त्यागना जरूरी नहीं जब तक कि वह आपके और आपके अपनों के लिए हानिकारत ना हो, प्रोफेशन कार्यक्षेत्र मे नए प्रोजेक्ट मिलने के आसार है, आपका प्रोफेशनल व्यभार आपके काम के लिए अच्छा रहेगा, और क्लाइन्ट इसकी सराना भी करेंगे, लव प्रियाजनों के साथ आज अच्छा समय बिताने को मिलेगा, सामाजिक मेल जोल में आज आपका दिन व्यतीत होगा हिल्क स्वास्थे सामान में रहेगा, पेट से संबंधित कुछ कठिनाई हो सकती है, अपनी दिन चर्या को अच्छा बनाए रखे तुला आज का दिन सामान में रहेगा, परिस्थिती अनुकूल रहेगी, पुराने किये हुए निवेश से धनलाब के योग हैं, कि हुई मेहनत फल लाएगी और उन्नती का मान प्रशस तकड़ेगी, अपने जीवन को दूसरों के लिए आदर्श बनाए, किम तु इस प्रक इस से किसी का भला नहीं होगा, मदद उसकी करे जो उसके योग के हो, प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में अपनी मेहनत को बेकार ना जाने दे, सोच समझ कर काम करे और अपना हत मांगने से ना कत्राए, लब, प्रियाजनों के साथ सुन्दर समय बिताने को मिलेगा, किसी समके कारण आज कुछ परेशानी हो सकती है, व्रिष्चि का आज का दिन रचनात्मत उर्जा की अधिकता रहेगी, इसे उच्छित दिशा प्रदान करेंगे तो लाभ होगा, इसके साथ साथ आज यह भी आवश्यक है कि आप प्रयास करने के साथ प्रयास को फलित होने का भ भैरे और सहयम से काम ले, धनलाब के योग है, किसी भी प्रकार की कमी नहीं है, केवल अपने व्यवहार में सहयम बनाए रखे, प्रोफेशन, अपना व्यापार या व्यवसाय आरंब करने के लिए आज का दिन अच्छा है, लब, परिवार की जरूरतों को पूरा करने के सा साथ अपने लिए भी थोड़ा समय निकाले मेल्थ, स्वास्थे सामान्य रहेगा, अपनी सेहत का ख्याल रखे, उसके लिए निरंतर प्रयास करते रहे, अपने लिए रोज की दिन चर्या में थोड़ा समय अवश्य निकाले धनुआ आज का दिन परिस्थितियों में बदला के कारण कुछ परिशानी रहे सकती है, प्रत्य एक परिशानी का हल तभी मिलता है, जब आप परिशानी कोन कार्ने की बजाए फले उसे स्वीकार करते हैं, और फिर उसे समझते हैं, हर परिस्थिती में निहित वर्दान को चाने यह समय अध्यात्मिक उन्नती का भी है इस अफसर को व्यार्थना होने देंखोई ऐसा व्यक्ति चल भी मिलेगा जो आपका मार्गदर्शन करेगा आज कुछ नया अवाश्य सीखे इससे आपकी अध्यात्मिक उन्नती भी होगी प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में बदलाव के कारण परेशानी और तनाव हो सकता है करियर लाइन बदलने का सोच रहे हैं तो यह समय उसके लिए उत्तम है लब आज रिष्टों में कुछ बदलाव और परिवर्तन के कारण परिवार में स्थिती तनाव पूरण रहे सकती है हे इनकी जाज करवा कर निश्चिन्त हो जाए मकर परिस्थितियों में सुधार होगा परिस्थिती जल्धी आपके अनुकूल होगी जिससे आपको धन लाध होगा और व्रधी के आसार बढ़ेंगे अपने आत्म विश्वास में कमी ना होने दे जीवन में किसी नए रिष्ट का आगमन होगा अपनी भावुकता के कारण स्थिती का सही प्रकार के आंकलन करने में कुछ गल्ती हो सकती है व्यर्थ चिंताओं में आज का दिन बरबाद ना करें अपने फोकस को बनाए रखें मेडिटेशन अध्यात्मिक उन्नती से जुड़ा कोई भी कारे करने के लब रिष्टों के लिहाज से आज आपका दिन अच्छा रहेगा यदि प्रियजन से मिलने का मौका मिले तो अवाश्य इसका लाभ उठाएं गेल्थ स्वास्थ ये अच्छा रहेगा आज उर्जा की कमी नहीं होगी इसलिए आप अधिक से अधिक काम करने में सफल होंगे कुम भाप के जीवन में परिस्थिती इतनी बुरी नहीं जितना आप सोच रहे हैं किसी और के दृष्टी को उर्ण से देखने का प्रयास करें आपको एक अलग ही तस्वीर दिखेगी अपनी जरूरतों के लिए इतना परिशान होने की आवश्यक्ता नहीं है आपकी जरू के बारे में भी सोचें हर परिस्थिती को लेन देन के नज़िये से ना देखें प्रोफेशन कार्यक्षेत्र में आज किसी बात से समझ पूता ना करें वही करें जो आपको उचित लगता हो धनलाब के योग हैं लब अविवाहित व्यक्ति आज कोई मत्वपूर्ण निरण इल्फ ननले उचित समय का इंतजार करें प्रियजन से आज किसी बात पर अनबन हो सकती है जो कि गंभीर रूप धारण कर सकती है हेल्थ स्वास्थ्य की देख भाल करें डाप्टर से निरंतर चेक आप कराते रहें किसी की बात को दिल पर ना ले कि इससे आपके स्वास्थ्य की हानी हो मीनाज पुरानी यादो मेनाख होकर वर्तमान में रहे आपको बहुत से नए अवसर मिल रहे हैं जिनसे आपके जीवन में उन्नती होगी और अथ्याक्मिक रूप से आकी वृध्धी होगी। किसी की बात से यदि आप अब भी नाराज हैं तो उस व्यक्ति को माफ करने का प्रयास करें। किसी भी कार्य या रिष्टे में अथ्याथिक प्रयास करने की बजाए उसे समय के सा संभालने का मौका दे। प्रोफेशन, काम में अपना फोकस बनाए रखे। व्यार्थ की गासित में ना पड़े नहीं तो आपको गलत समझा जा सकता है। लब, परिवार अजनों के साथ आज समय बिताएंगे। पुरानी बातों को याद कर आज दुख मनाने में अपना सम किसी भी चीज का हल नहीं है। कोई पुराना रोग आज परिशान कर सकता है।